नमस्कार दोस्तों आईए आज हम सभी गौर पाठा के बारे में जानते हैं गौर पाठा यानी की लैटिन नेम एलोवेरा एलोवेरा के नाम से आप सभी जानते होंगे लेकिन इसका हिंदी नाम है गौर पाठा एलोवेरा एक औशधी के रुप में जानी जाती है इसका उपयोग हम प्राचिन काल से ही करते आ रहे हैं क्योंकि यह एक संजीवनी बुटी की तरह कई रोगों के इलाज के लिए उपयोग में लाई जाती है दिखने में हरा और किनारे की ओर से कांटेदार आकरिती लिए हुए यह एलोवेरा संजीवनी के नाम से भी जाना जाता है इसके कई नाम हैं जैसे गवारपाठा, धृत कुमारी बहुत से फायदों की वज़ा से इसे चमतकारी पोधा भी कहते हैं एलोवेरा के दोसों से अधिक प्रकार की प्रजातियां पाई जाती हैं एलोवेरा के पोधे में रस सबसे महत्व पून हिस्सा होता है एलोवेरा के रस में कई रसाइनिक तत्वों के गुन भी पाये जाते हैं जैसे 18 अमीनो एसिड, 12 विटामिन और 20 खनीज पाये जाते हैं इसके अलावा कई अन्य योगिक तत्वों भी इसमें पाये जाते हैं एलोवेरा के पोशन का महत्व एक और शदी के रूप में उप्योग में लाए जाने वाला यह एलोवेरा कई पोश्टिक तत्वों से भारा पड़ा है इसमें 12 विटामिन, 18 एम्मूनो एसीड, 20 खनीज, 75 पोशक्ततो और 200 सक्रिय एंजाइम शामिल हैं इसके अलावा कई रासाइनिक गुण, खनीज, कल्सियम, जस्ता, तामबा, पोटेशियम, लोहा, सोडियम, मैगनीशियम, क्रोमियम और मैगनीज प्रचूर मात्रा में पाया जाता है और इसमें विटामिन के गुण भी भरपूर मात्रा में पाया जाते हैं विटामिन E, विटामिन C, विटामिन B, विटामिन B12, विटामिन B6, विटामिन B2, विटामिन B1, विटामिन A, विटामिन B1, विटामिन B2, विटामिन B6, नियासिन और फॉलिक एसिड शामिल हैं इसके उपचार से हमें कई सकारात्मक परेडाम प्राप्त हुए हैं शारीरिक उपचार हेतु एलोवेरा के बहुत सारे फायदे हैं एडाप्टोजन मानव शरीर की रोग प्रती रोधक शमता को मजबूत करने और वातावरण में होने वाले बदलाओं के प्रभाव को तेजी से शरीर में ढालता है आज की भाग दोर भरी जिन्दगी में बदलते हुए खान पान का असर सीधे हमारे हेल्थ पर पड़ता है एलोवेरा में पाय जाने वाले पालिस से चराइट्स वाइरस से लड़कर कई प्रकार की बिमारियों से शरीर को सुरक्षित रखते हैं इलोवेरा का जूस आपके शरीर को तनाव से लड़ने की शमता प्रदान करता है इसके अलावा आपको बिमारी से बचाने में सहायक तो होता ही है साथ ही मानसिक शान्ती भी प्रदान करता है पाचन क्रिया में सहायक आपने हमेशा पीट में गैस बनना और खाने न पचने की समस्या के बारे में तो सुना ही होगा हमारे शरीर में पीट संबंधी कोई भी बिमारी हो तो आप 20 ग्राम इलोवेरा के रस में शहद और निम्बू मिला कर सेवन करें यह पीट की बिमारी को दूर तो करता ही है साथ ही साथ पाचन शक्ति को भी बढ़ाता है कबज की समस्या यह समस्या हमें अक्सर सुनने को मिलती है यह समस्या किसी भी उम्र के लोगों को हो सकती है इस रोग को दूर करने के लिए एलोवेरा के रस का सेवन करने से बहुत ज़्यादा होता है छोटे बच्चों में कबज के लिए जूस एवं हिंग मिलाकर नावी के चारो और लगा दें इससे लाव मिलेगा इसके अलावा यकृत में बढ़ रही सूजन में इसके गुद्दे का सेवन सुबह शाम करने से यकृत की कारिया शमता बढ़ती है इससे पीलिया रोग भी दूर होता है Immunity System यानि के रोग प्रतिरोधक प्रणाली इलूवेरा पोधे के रस में रोगों से लड़ने की शमता होती है क्योंकि इसमें रोग प्रतिरोधक ततों मौजूद होते हैं जो हमारे शरीर के रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाते हैं जिससे शरीर में चूस्ती एवं फूर हरती बनी रहती है ह्रिदै रोग और मोटापा आजकल की सबसे बड़ी जटिल शमस्या हमारे शरीर में बढ़ता हुआ मोटापा है जो ह्रिदै रोग होने का मुख्य कारण बनती है मोटापे से शरीर में तीजी से कोलेस्टरॉल बढ़ता है और रक्त वाहनियों में व 여러ट. साका जमाव होता है ऐसी स्थिती में एलोवेरा का रस बेहत फायदेमंद होता है एलोवेरा जूस रोजाना 20 मिलेलिटर से 30 मिलेलिटर की मात्रा में पीने से शरीर में अंदर से भरपूरतं दुरूस्ति तथा ताजगी का एहसास होता है तथा उर्जा का उच्चसतर बना रह संधी शोत यह रोग काफी दर्तनाग होता है इसमें रोगी के हाथ पेर जोडों में दर्द अकड़न या सूजन आ जाती है साथ ही जोडों में गाठें बन जाती हैं और शूल चूबने जैसी पीड़ा होती है इसी लिए इस रोग को गठिया रोग भी कहते हैं जिसका सही इलाज एलोवेरा में पाया गया है पहले इसके दो फांक कर इसमें हल्दी भर कर हल्का गर्म कर लें और प्रभावित भाग पर लगा कर पट्टी लगाएं ऐसा आप लगातार 10-15 दिनों तक करें गठिया जोडों में दर्द मोच या सूजन में काफी रहत मिलेगी जोडों के दर्द में एलोवेरा जूस का सेवन सुबह श्राम खाली पेट करें और प्रभावित जोडों पर लगाने से विशेश फायदा में दता है मूह की सफाई जख्म घाव जलन जैसी कोई भी समस्या हो या फिर मूह पर पढ़ रहे छालों को दूर करना है इन सभी समस्याओं मे एलोवेरा का इस्तेमाल करना चाहिए जख्म या घाव शरीर में किसी भी प्रकार का जख्म या घाव हो जाने पर एलोवेरा के गुदे को क्रीम की तरह लगानी चाहिए इसके पत्तों के गुदे में जरह सी पीसी होई हल्दी मिलाकर इस पेश्ट को एक पट्टी पर लगा दें फोड़ा पक कर स्वता फूट जाएगा और मवाद निकल जाएगा एंटी सेप्टिक एंटी बैक्टिरियल और एंटी फंगल गुनों से भरपूर इसमें कोई शक नहीं कि एलोवेरा दुनिया का सबसे बढ़ियां एंटी भाइटिक और एंटी सेप्टिक गुनवाला हो होती है जिसमें एलोवेरा से 18 अमीनो एसीड के मात्रा को पूरा करता है इन गुनों से भरपूर एलोवेरा में सेपोनी नामक तत्व होता है जो शरीर के अंदुरूनी सफाई करता है तथा रोगांड रहित रखने का गुन रखता है इसके अलावा खतरनाक बीमारियों से निजात भी दिलाता है यह एड्स जैसी वीमारी में भी खास सावित होता है कोलेस्ट्रोल का अस्तर बनाए रखने में सहायक हमारे शरीर में मोटापा होने से शरीर में कोलेस्ट्रोल तेजी से बढ़ता है इसी कोलेस्ट्रोल को कम करने में एलोवेरा सबसे महतोपून रू में 10 ग्राम करेले का रस मिलाकर कुछ दिनों तक सेवन करने से डाइबिटीज से मुक्ति मिल जाएगी साथ ही 20 ग्राम आवले के रस में 10 ग्राम एलोवेरा के गुदे को मिलाकर प्रती दिन सुबह सेवन करें यह शूगर की बिमारी को धूर करेगा कैंसर से लड़ने में भी एलोवेरा कैंसर जैसे खतरनाक रोगों से लड़ने की शमता रखता है सरदी खांसी में भी लाव देता है बच्चों में हो रही सरदी जुकाम या खांसी पर 5 ग्राम एलोवेरा के ताजरस में शहद मिलाकर सेवन कराएं इससे बच्चों को फायदा होगा एलोवेरा के खुबसूरत लाव काटेदार पत्यों वाले इस एलोवेरा को छील कर एवं काट कर पहले उसका रस निकाला जाता है इस रस की दो चार चमज सुबह खाली पेट लेने से शरीर में शक्ति एवं चुस्ति फूर्ति बनती है अपने एंटी बैक्टिरिया और एंटी फंगल ग रोज करने से त्वचा भीतर से खुबसूरत बनती है और बढ़ती उम्र से त्वचा पर होने वाले को प्रभाव भी कम होते हैं फलों के साथ आउला और जामुन के साथ एलोवेरा का उप्योग करने से बालों को मजबूती तो मिलती ही है साथ ही ये आँखों का भी देता चेहरे में इसके जेल का प्रयोग करने से एलोवेरा बुढ़ापा नजर आने वाले तत्वों को नश्ट करता है एलोवेरा हमारे शरीर के अंदर की सफाईकर उनमें नविन शक्ति तथा फूर्ति भरता है एलोवेरा जेल हर उम्र के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं यह में जाकर सभी प्रकार की कम्यों को दूर करता है शरीर को जवान बनाता है खिंचाओ के निशान को कम करता है चेहरी में बढ़ रहे स्ट्रेच के कुछ निशान से चेहरी में बुढ़ापा नजर आने लगता है त्वचा में जूरियां पढ़ने लगती हैं इलूवेरा के रस का सिवन करने से चेहरा दमकने लगता है जूरियां भी दूर होने लगती हैं स्ट्रेच मार्क्स त्वचा से संबंदित अलग-अलग तरह के रोगों को दूर करने में इलूवेरा बिहद लापकारी है एलुवेरा के गुदे से मसाज करने पर तवचा टोन होती है इसमें पाए जाने वाले तत्व श्ट्रेच मार्क्स को दूर करने में कारगर साबित होते हैं इसमें मौजूद एंजाइम खराब हो चुकी तवचा को हटा कर दूसरी तवचा को हाइडरेट करते हैं एक आफटर शेव के रूप में शेव करने के बाद ज्यादा तर चेहरा या तो कट जाता है या फिर जलन होने लगती है उस समय एलुवेरा जेल का आदर्श आफटर शेव लोशन का काम करता है धूप में फायदे मन सुरी की केड़े हमारे चेहरे की तवचा पर ज्यादा असर दिखाते हैं क्योंकि हमारी तवचा काफी नरम और समवेदन शील होती है एलुवेरा में सुरी की केड़ों से लड़ने की शक्तिशाली चिकितसक गुण होते हैं इसके हर्वल हमारे चेहरे में एक परत के रूप में काम करते हैं और साथ ही इसके एंटी ओक्सिडेंट गुण नमी की कमी की भरपाई करने में मदद करते हैं इसलिए जब भी आप धूप में घर से बाहर जाएं तो एलोवेरा का रस अच्छी तरह से अपने चेहरे पर लगा कर जाएं तवचा के लिए मोस्चराइजर एलोवेरा के एक्स्ट्रैक्ट मोस्चराइजिंग उत्पादों में इस्तिमाल किये जाते हैं यह सभी प्रकार की तवचा के लिए आदर्श माना जाता है बालों के लिए एलोवेरा आजकल बालों के समस्या को लेकर सभी लोग परिशान रहते हैं बालों का जड़ना, बालों का सफेद होना, बालों का रुखापन इस तरह की नजाने कितनी और समस्याएं हैं पर ये सभी समस्याएं इलोवेरा के प्रभाव से दूर हो जाती हैं। आपको इसके लिए इलोवेरा जेल को सिर्फ आधे घंटा लगाना है। इसके बाद आप उसको धो सकते हैं। ऐसा आप महिने में सिर्फ दो बार करें। आपको इसके परेड़ाम कुछ ही दिनों में दिखाई देने लगेंगे। यह रूखे बाल को ओली करता है। बालों का विकास अगर आपके बाल जड़ से खत्म हो रहे हैं। तो इसका रस नियमित सिर्फ पर लगाते रहने से नए बाल आने लगते हैं। रूसी से छुटकारा दिलाता है। इसका गुदा या जैल को निकाल कर मेहंदी के साथ मिला कर बालों की जड़ों में लगाएं। इससे रूसी खत्म होने के साथ ही बाल काले, घने, लंबे यहों मजबूत हो जाते हैं। प्राकृतिक कंडिशनर के रूप में। इलोवेरा का जैल बना कर बालों के जड़ों पर लगाएं जाने से बालों में चमक आती है और यह एक प्राकृतिक कंडिशनर के रूप में काम करता है। बैलेंस पीएचस्तर यह सीर के पीएचस्तर को संतुलित कर बालों को मॉस्चराइजड रखता है और बालों के विकास को बढ़ावा देता है एलोवेरा जेल और लेटेक्स एलोवेरा के ये दो हिस्से सबसे अधिक लापकारी होते हैं ये जेल खोखली पत्तियों में पाया जाता है घायल अवस्था में शरीर के अंग में रक्त का प्रवाह जब तिव्रगती से बढ़ता है इस रक्त प्रवाह को रोकने के लिए घाव भरने के लिए एवं कई त्वचारोगों में यूज किया जाता है और ये मदद करता है एलोवेरा खुराक और साइड में और शद्य गुन होते हैं यह हम अच्छी तरह से जानते हैं इसमें कोई शक की बात नहीं है यह कई रोगों में बहुत असरदार भी साबित होती है पर साथ ही इसके सेवन में साउधानी बरतनी चाहिए और आख मुद कर एलोवेरा से दवा बनाने वालों के दावों पर विश्वास नहीं करना चाहिए लेटिक्स एलोवेरा यह एलोवेरा की साबूत पत्यों से बने जूस में पाया जाता है जिसे एलाय लेटिक्स भी कहते हैं अपने पाचन की क्रिया को सुद्रिध बनाने के लिए लोग इसे भोजन से पहले पीते हैं ताकि उनका पाचन मज बूत हो और कब्ज से दूर रहें पर आप नहीं जानते हैं यह उतना ही नुकसान दायक होता है कहीं आप उल्टे ही डायरिया और पेट में मरोड जैसे रोक के शिकार न हो जाएं साउधानिया आप यदि लंबे समय के लिए इसके रस का उपयोग कर रहे हैं तो कुछ साउ एलुवेरा की तासीर गर्म होते है इसलिए गर्भावस्था या मासिक धर्म के दोरान इसे लेने से बचना चाहिए यह बवासीर, जीगर या पिताश्राइव से पीडित लोगों को इसके उपयोग करने से बचाना चाहिए एलुवेरा बहुत ही प्राचीन और श्रधी के नाम से जानी जाती है जो तवचा संबंधी रोगों में काफी असरदार रही है लेकिन कुछ रोग ऐसे होते हैं जिनका उपचार डॉक्टर की सलाह से ही करवाना चाहिए ना कि कोई भी उश्राधी आये इलोवेरा या कोई भी उश्राधी हो उस पर डिपेंडेट हो करके बै एक और महतो पूर्ण जानकारियों को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार